पाकिस्तान की कंगाली के कारण अब वहां की आर्मी बहुत लंबे समय के लिए कमजोर होने जा रही है यदि पाकिस्तान को अपने देश को बचाना है तो उसे आर्मी को कमजोर करना पड़ेगा और इस कमजोरी का फाइदा भारत को उठाना पड़ेगा और पीयोके को अपने अंदर मिलाना पड़ेगा अखिर क्या है पूरी अबर क्या है पूरा मामला जानेंगा हम इस वीडियो में लेकिन उससे पहले बता दो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो निकल लाल कलर का बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब करें दरसल बता दे कि पाकिस्तान में फैल रहे आर्थिक महतंगी के भीच पाकिस्तान को आइमफ ने साफ तोर पर कर दिया है कि पाकिस्तान को अपनी डिओजट में कतवति करनी पड已经 इस सिधारों के बाद ही पाकिस्तान को लोन मिल पाएगा ऐसे में जब पाकिस्तान अपने आर्मी को पैसा देना कम कर देगा तो उसकी आर्मी पहले से भी कमजूर हो जाएगे इस इत्रती में भारत जब चाहे तब पलग जपकते ही प्योके को अपने अंदर हासिल कर सकता है वैसे भारत के पास प्योके हासिल करने के बहुत अच्छे सुनहरे आउसर आ रहे हैं एक तरफ पाकिस्तान की अर्थ बेवस्ता डामाडोल है दूसरी तरफ उसकी आर्मी की बजट में कमी की जा रही है और तीसरी तरफ प्योके के लोग खुद ही धर्नाफ प्योके करके भारत के पास आने की प्रयास कर रहे हैं इन सभी तीजों के बीच देखा जाए तो भारत को चोतरफा फायदा मिल लहा है इंटरनेशनल मीडिया से ले करके अरब कंट्री भी अब भारत के खेमे में आ चुके हैं जिसे पाकिस्तान को भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है इसके बारे में आपके क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं